हेलो दोस्तों, आज हम ये 30 inch ke जुगल जोड़ी में कान्हा जी का धोती बनाकर आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। ये कुछ इस प्रकार का देखने में लगता है। पीछे की तरफ हम टिप बटन डाले हुए हैं और आगे भी आपको यहाँ पे टिप बटन मिलेगा। देखिए इस स्थान पे यहाँ पे हम टिप बटन आगे भी डाले हुए हैं। ये आप पे डिपेंड करता है, आप चाहें तो डाल सकती हैं। और देखिए कुछ इसका देखने में ये इस तरह का लगेगा। और इसमें ये चीज़ आप अपनी इच्छा अनुसार यहाँ पे चौड़ाई कम भी डाल सकती हैं। ये हम थोड़ा सा ज़्यादा चौड़ा डाले हुए हैं। और इस पे कमर में हम डोरी भी डाले हुए हैं। आइए देखते हैं कैसे बनता है। इसी विग्रह की हम धोती बनाएंगे जिसकी लंबाई सत्रह inch है। इसे तैयार करने के लिए सबसे पहले हम चेन बनाएंगे। नब्बे चेन बना लेने के बाद तीसरे चेन से तीसरे चेन से डबल क्रोशिया बनाते हुए हम इसे तैयार करेंगे। तो हमारा यहाँ पे डबल क्रोशिया अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे 87 डबल क्रोशिया आपका तैयार होगा, जो कि हम देखिए यहाँ पे बनाए हुए हैं। इसका लंबाई हम बनाएंगे सत्रह inch, चौड़ाई भी हम सत्रह inch बनाएंगे। जितना हम लंबाई इसमें रखेंगे उतना ही चौड़ाई भी रखेंगे। देखिए इस तरह से हम यहाँ पे चेन बना लिए। चेन बना लेने के बाद डबल क्रोशिया तैयार करते हुए इसे हम सबसे पहले एक लाइन में तैयार किए। इसके बाद फिर दूसरा, तीसरा बनाते हुए इसकी लंबाई हम बुनकर कंप्लीट किए हैं सत्रह inch. ये दो तरह, दो पीस में हम तैयार किए हुए हैं। देख रहे हैं ये एक हो गया और एक ये हो गया, दो पीस में हम तैयार किए हैं। अब आगे देखिए हमें किस तरह से बनाना है। देखिए अब इसमें हमें क्या करना है। इसमें जो दो भाग हम रखे हुए थे, एक भाग ये था, देखिए यहाँ एक भाग ये था, एक भाग ये था, ये इस तरह से। तो दोनों भाग को हम आमने सामने रख लेंगे इस तरीके से, बिल्कुल आमने सामने रख लेंगे। और आठ inch, देखिए ये आठ inch, यहाँ आठ inch है, यहाँ से यहाँ तक आठ inch हम इसे सिल देंगे। सिलने का तरीका बिल्कुल साधारण रहेगा। इस तरह से देखिए इसे हम मिलाते हुए यहाँ पे सुई रख चुके हैं निशानी के लिए। अब इसे उठाएंगे और दोनों को मिलाते हुए यहाँ पे हम सिल लेंगे। सबसे पहले तो हम यहाँ पे इस तरह से सिलें। अब इसे साधारण तरीके से भी आप सिल सकती हैं।
तो इस तरीके से हम सिलते हुए इसे चलिए कंप्लीट कर लेते हैं सबसे पहले। देखिए इस तरीके से हम यहाँ से यहाँ तक सिल लिए, इतना हम खुला छोड़े हुए हैं। अब हमें करना क्या है, इसमें आउटलाइन यानी बॉर्डर देना है हमें। देखिए किस तरफ से किस तरफ तक देना है, यहाँ से शुरू करेंगे हम, यहाँ से इस स्थान से यहाँ से शुरू करेंगे। सिला हुआ ये भाग हम छोड़ देंगे, ये भाग हम छोड़ देंगे, यहाँ से शुरू करेंगे और यहाँ तक कंप्लीट करेंगे। फिर यहाँ से सिला हुआ भाग जो यहाँ पे है, यहाँ से भी करते हुए हम यहाँ तक लाएंगे और फिर यहाँ से यहाँ तक लाएंगे। तो ये हम तैयार करेंगे आउटलाइन देते हुए। मात्र हमें कितना छोड़ना है, ये जो कटा हुआ भाग आप देख रहे हैं ये, और इसका इस तरफ का भाग, इस तरफ का भाग और इसका इस तरफ का भाग, बस इतना ही छोड़ना है। बाकी हमें यहाँ से बुनते हुए यहाँ से लेके यहाँ तक आना है आउटलाइन बुनते हुए। तो चलिए हम एक साइड से शुरू करते हैं, हम यहाँ से शुरू करते हैं आउटलाइन बनाना। बिल्कुल ही साधारण तरीके से आउटलाइन बनाएंगे हम, सिर्फ यहाँ पे कलर चेंज। आउटलाइन में किस तरह से बनाना, बस एक एक डबल क्रोशिया हम बनाते चले जाएंगे सब तरफ से। देखिए इस तरह से एक बनाएं, फिर यहाँ से एक बना लेंगे, ये हो गया। फिर यहाँ से एक बनाएंगे, एक अंदाज से हम बनाएंगे, ना ही तो ज़्यादा हम ढीला करेंगे ना ही तो टाइट। देखिए, और अगर आप ऐसा नहीं करना चाहती हैं तो आप इसे मीड़ भी सकती हैं, लेकिन ये चीज़ आप बना ले ज़्यादा अच्छा रहेगा। देखिए इस तरह से सबों से एक एक लेंगे, क्योंकि हमें तो यहाँ पे इसमें बाद में सिलाई सिल देना है सुई धागा की मदद से। तो जितना भी है सबसे हम एक एक लेते हुए बनाएंगे। यहाँ देखिए ये इसमें डालें और एक यहाँ बनाएं, अब फिर से इसमें डालेंगे। देखिए बीच का भाग यहाँ पे डाले हैं और एक इससे बनाएंगे और फिर यहाँ डालेंगे, एक इससे बनाएंगे, क्योंकि हमें तो इसे सिलना है इसलिए हम यहाँ पे इस तरीके से बना रहे हैं। तो आप भी इस तरीके से बना लें, देखिए इस तरीके से। तो चलिए हम जितना बतलाए हैं उतना दूर तक बनाकर कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरह से देखिए हम यहाँ पे ये बनाते चले गए और जब हम यहाँ कोना के पास में आए तो देखिए तीन लगातार यहाँ सीधा तरफ से तीन लगातार बुने डबल क्रोशिया। इसके बाद दो के बीच में दो, यहाँ देखिए दो के बीच में एक डबल क्रोशिया यहाँ पे डाले हुए। इस तरह से बुनते हुए हम इस तरफ का तैयार कर लिए।
इस तरफ का तैयार कर लिए। फिर जब हम इस कोना पे आए तो यहाँ हम लगातार तीन डबल क्रोशिया बुन दिए। ये देखिए तीन डबल क्रोशिया। फिर इस तरफ आए तो जिस तरह से बतलाए हुए थे उसी तरह बनाते हुए हम यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट किए। अब इसमें एक हम डोरी बनाए हुए हैं। देखिए ये डोरी, ये डोरी हम यहाँ से लगाना शुरू करेंगे, यहाँ से डालना शुरू करेंगे और इस तरफ छोड़ के इस तरफ लाकर ख़त्म करेंगे। देखिए यहाँ से डालना शुरू करेंगे, यहाँ लाकर निकालेंगे। तो देखिए ये किस तरह से बनेगा। चलिए हम डोरी डालते हुए इसे सबसे पहले कंप्लीट कर लेते हैं। ये हम डोरी बना चुके हैं। इस तरीके से हम डालेंगे। आप चाहें तो ये बाद में फूल बना सकती हैं, पहले आप डोरी डाल लें फिर लास्ट में फूल बनाएं, ऐसा भी आप कर सकती हैं। दो दो के बीच में देखिए यहाँ से हम इस तरह से लेंगे, ये दो डबल क्रोशिया के बीच से यहाँ से डालते हुए इसे हम निकाल लेंगे। तो चलिए इसे हम सबसे पहले कंप्लीट करते हैं। इस तरीके से देखिए डोरी डाल लेने के बाद ये कुछ इस तरह का लगेगा। अभी अभी इसमें और भी काम बाकी है, बहुत काम बाकी है। तो चलिए अब हम इसमें बनाते हैं। देखिए यहाँ हम डोरी को तो इसे बांध दिए थे यहाँ पे, तो इसे हम खोल लेते हैं। खोलने के बाद में अब देखिए हमें क्या करना है। ये यहाँ से, यानी इसका लंबाई हमें जितना चाहिए था उतना कंप्लीट है। अगर लंबाई छोटा होता तो हम यहाँ से ऊपर से डबल क्रोशिया बनाकर कुछ और कंप्लीट कर लेते, लेकिन लंबाई हमारा चूँकि ठीक हो रहा है इसलिए हम देखिए यहाँ से दो अंगुल जैसा, यानी एक, एक इंच जैसा आप रख लें जगह, और यहाँ से सुई धागा की मदद से इसे हम सबसे पहले तो यहाँ पे इस तरह से गांठ लगा लेंगे। देखिए यहाँ पे इस स्थान पे सबसे पहले एक गांठ इस तरह से लगा लेंगे। ये एक बार और यहाँ से लेंगे, ये हो गया। अब ठीक इसी दूरी के अनुपात में हमें यहाँ पे इस तरह से सुई धागा धागा को आगे डालते चले जाना है। बाद में हम यहाँ चून बनाएंगे। तो देखिए पूरे में लंबाई में, पूरे लंबाई में इस तरह से हम डालेंगे।
इस तरीके से जितना जहाँ तक हम डोरी डाले हैं वहाँ तक हमें इस तरह से डाल लेना है। तो देखिए लास्ट हम इसका यहाँ तक लाकर किए, ये हम इस तरह से सिल चुके इसे। अब इसे हमें करना क्या है, थोड़ा थोड़ा हम टाइट करेंगे यहाँ पे। देखिए इस तरीके से टाइट करते जाएंगे, यानी आपका ये पट्टी बन जाएगा, कमर पट्टी बन जाएगा यहाँ पे। देखिए इस तरह से हम इसे आगे यहाँ और थोड़ा सा ले, और थोड़ा सा बिल्कुल सटा सटा, देखिए सटा सटा हुआ सा हम इस तरह से इसे कर लिए। अब हमें क्या करना है, अब आप ये देख लें कि कमर में इसका चौड़ाई पूरा हो रहा है या नहीं। देखिए इस तरह से देख लें चौड़ाई पूरा हो रहा है या नहीं, वरना पता चलेगा कि हम यहाँ पे डोरी डाले हुए हैं। आप आवश्यकता अनुसार ढीला या टाइट करें और ये टाइट हो गया तो गड़बड़ हो जाएगा, इसलिए हम यहाँ पे थोड़ा सा इसे और ढीला कर लेंगे। देखिए इस तरह से हम थोड़ा सा ढीला कर लेंगे इसे, क्योंकि हमारा मेन यहाँ मकसद है इसमें पट्टी तैयार करना, कमर का जो पट्टी होता है इसे तैयार करना। तो चलिए ये हो गया। अब हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हम गांठ लगाएंगे सबसे पहले एक, ताकि इधर उधर ये ना हो। देखिए ये इस तरह से। अब यहाँ पे आप इसे बराबर कर सकती हैं। और अब हमें क्या करना है, एक बार और हम यहाँ पे सिलाई चला देंगे, यानी हम अच्छे तरीके से चलाएंगे ताकि ये खुले ना। देखिए उल्टी बखिया करते हुए हम यहाँ पे इसे सिल देंगे एक बार और, खुलेगा तो नहीं लेकिन फिर भी उल्टी बखिया करेंगे। उल्टी बखिया करने में देखिए हमें क्या करना रहता है, धागा हमारा आगे की ओर है और पीछे की ओर से हम सुई लेते हैं, डालते हैं, इसे हम उल्टी बखिया करते हैं। तो इस तरह से चलिए पूरा लंबाई में इसे सिलते हुए हम बन, सिलते हुए कंप्लीट कर लेते हैं, फिर आगे बतलाते हैं। देखिए इस तरह से ये कंप्लीट हुआ। ये सिर्फ कमर के पास में हम यहाँ पे गांठ लगा दिए हैं उनको कटिंग करते हुए। अब देखिए अब हमें करना क्या है, यहाँ से हम देखिए इस स्थान से हम फिर से इसी कलर का ऊन से जोड़कर यहाँ पे हम बनाना शुरू करेंगे। आउटलाइन देंगे, जैसा कि आउटलाइन हम यहाँ पे डाले हुए हैं इस तरह से नहीं डालेंगे जो हम पोशाक में डाले हैं, जैसे कि इस तरह से हम ऊन यहाँ जोड़ लेंगे, इसे भी साथ में इधर ले आएंगे ताकि ये साथ में हम बुन लें, दिखे ना। एक बार और हम यहाँ से इस तरह कर लेते हैं, दोनों देखिए अब एक जगह हो गया। अब देखिए अब हमें करना क्या है, एक दो तीन चार, चार चेन लिए। अब यहाँ दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये रहा एक, ये हो गया दो डबल क्रोशिया। अब ठीक दूरी देखते हुए हम इसे यहाँ पे लाकर बंद करेंगे ताकि सिकुड़न भी ना आए। इस तरह से देखिए यहाँ पे, तो इस तरह का हम बनाकर यहाँ से लेकर एक छोर शुरू कर रहे हैं, दूसरे इस तरफ का छोर में लास्ट करेंगे हम। फिर से यहाँ पे एक चेन ले चुके हैं, दो तीन चार, चार चेन। अब दो डबल क्रोशिया बनाएंगे, एक और ये रहा एक, दो डबल क्रोशिया। अब इसे लाकर यहाँ पे एक बार बंद करेंगे, फिर से एक दो तीन चार। तो इसी तरह से बनाते हुए चलिए हम इसे कंप्लीट कर लेते हैं। इस तरह से देखिए इसे बनाते हुए हम कंप्लीट किए। अब इसका जो लंबाई है अभी कंप्लीट नहीं हुआ है ये, इसका जो लंबाई है यहाँ से यहाँ तक का, ये हमें चाहिए था सोलह इंच। देखिए सोलह इंच हमें चाहिए था, लेकिन इसका लंबाई एक इंच ज़्यादा हो गया है, सत्रह इंच हो गया है, तो कोई दिक्कत नहीं है। हालांकि ये सोलह इंच हमें बनाना था तो एक इंच ज़्यादा हो गया। अगर आपको ये देखिए हम ये जो पट्टी लिए हुए थे इस तरह से चौखुट में जो हम बनाए हुए थे इसे, वो हम सत्रह इंच रखे हुए थे। सत्रह इंच रखे थे तो हमारा लंबाई यहाँ पे आया है सत्रह इंच का। देखिए इस तरह से अगर हमें सोलह इंच बनाना है तो हम हमें रखना चाहिए था उसका लंबाई सोलह इंच, लंबाई भी और चौड़ाई भी, चारों तरफ से हमें सोलह इंच रखना चाहिए था। इस चीज़ को आप ध्यान में दें। और अगर आपको लंबाई, धोती का लंबाई अगर छः इंच बनाना है तो छः इंच बनाएं, छः इंच लंबाई भी करें और चौड़ाई भी छः इंच करें। तो इस तरह से आप बनाएं। इसमें हमें सोलह इंच रखना चाहिए था, लंबाई भी और चौड़ाई भी। सत्रह इंच हम रखें तो सत्रह इंच यहाँ इसका धोती का लंबाई हुआ है। तो इस तरह से देखिए यहाँ तक ये कंप्लीट हो गया। अब हम आप लोगों को एक बार इसे दिखा दें कि यहाँ किस तरह से हम बनाए हुए हैं। देखिए देखिए इस पे हम यहाँ पे शुरू में हम कुछ लाइन हम तीन तीन डबल क्रोशिया के बाद डाले हुए हैं, लेकिन फिर यहाँ पे हमें थोड़ा सा लगने लगा जैसे काफ़ी फैल रहा है, तो हम चार डबल क्रोशिया के बाद इसे यहाँ पे डालकर बंद करना शुरू किए। तो ये करते चले गए, यहाँ से यहाँ तक आए, यहाँ पे हम गोलाई का रूप इसे दे दिए हल्का सा। देखिए इतना हमें ये एक डबल क्रोशिया जो आप देख रही हैं इसे छोड़कर हम गोलाई का रूप में इसे इस तरीके से यहाँ पे बंद किए। बंद करते हुए फिर देखिए यहाँ पे, यहाँ पे बीच में हम यहाँ बंद किए और फिर इसी स्थान से बनना, बनाना शुरू कर दिए। यहाँ भी गोलाई में हम इसी तरह बनाए। अब ये बनाते हुए जब हम यहाँ तक आए, देखिए यहाँ तक आए, तो हम एक लाइन यहाँ पे कमर के पास में एक लाइन और बना दिए। तो देखिए हम किस तरह से एक लाइन बनाए यहाँ पे। अभी हम यहाँ पे दो के लगभग हम यहाँ पे छोड़े हुए हैं। तो देखिए हम किस तरह से यहाँ बनाए। ये फंदा बिना लिए हुए हुक को इस पे डालेंगे, एक फंदा निकालेंगे, दो का एक करेंगे। तो बस इसी ढंग से हम बुनते हुए कमर के पास पूरा एक लाइन कंप्लीट कर लिए हैं। ये आपको यहाँ पे आएगा, यहाँ पे एक ले लेते हैं और अब इसमें हम एक चेन लेकर अब इसे हम कट कर लेते हैं। तो बस इस तरह से हम इसे यहाँ बनाकर कंप्लीट किया। अब ये जो कटिंग किया हुआ है इसे अंदर की ओर इस तरह से कर लें, ये हो गया। तो ये आपका यहाँ पे बनकर तैयार हुआ। अब हम बनाएंगे इसमें बीच का भाग जो यहाँ से हम देंगे और हमारा यहाँ पे इस तरह से बीचों बीच में आएगा। तो चलिए इसे बनाकर कंप्लीट करते हैं। अब देखिए इसे कैसे तैयार करेंगे हम। हम यहाँ पे दस चेन ले लिए। दस चेन लेने के बाद चौथा चेन पे हुक को डालें, जैसे कि देखिए हम यहाँ पे किस तरह से बनाए हुए हैं।
देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, एक, ग्यारह। ग्यारह चेन लेने के बाद में हुक को डालें, इस तरह फंदे लिए, एक, दो, तीन तीन छोड़कर चौथा पे हम हुक को डालकर डबल क्रोशिया बनाएँ और इस लाइन में पूरा हम डबल क्रोशिया इसी तरह बना लेंगे। कितना डबल क्रोशिया हुआ गिन लेते हैं, एक, दो, चार, छः, आठ, नौ डबल क्रोशिया यहाँ पे हमारा हुआ, नौ डबल क्रोशिया हुआ। दो चेन ले लेंगे, फिर से पलट कर बनाना शुरू करेंगे। देखिए यहाँ पे आ गया हमारा दो, तीन, चार, चार बुने। अब इस तरह बचा हुआ है हमें एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो एक बीच में एक्स्ट्रा बच रहा है, तो यहाँ पे हम फंदे लेंगे, फंदे लेकर दो डबल क्रोशिया बनाएंगे इस तरह, एक और एक दो। देखिए एक से दो बना लिए। अब फिर से चार हम अलग-अलग चेन से अलग-अलग डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। दो, तीन, चार, ये हो गया। फिर से पलट लेंगे, दो चेन लेंगे और यहाँ पे हुक को डालेंगे। अब देखिए अगर आप चाहती हैं इस तरह से नहीं बुनना चाहती हैं, आप बीच में हुक को डालकर बुनना चाहती हैं तो आप उस तरह से भी बुन सकती हैं, लेकिन चलिए हम इसे इसी तरह डाल बुनेंगे, सिर्फ बीच का हम थोड़ा सा अंतर करेंगे। तो ये तीन हो गया, ये चार हो गया और चूँकि हमारा यहाँ एक बढ़ा था तो ये पाँच हो जाएगा। देखिए ये पाँच हो गया। अब इस तरफ देखिए कितना बचा हुआ है, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच, पाँच बचा हुआ है। तो देखिए हम फंदे लेंगे, फंदे लेने के बाद यहाँ ठीक इसके बीचों बीच में यहाँ पे हुक को डालेंगे और दो डबल क्रोशिया तैयार करेंगे, एक और एक दो। ये हो गया दो डबल क्रोशिया। अब पाँच हम बुन लेंगे इसी तरह, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये हो गया। अब फिर से दो चेन लेंगे, फिर आगे बुनाई करेंगे। पलटने के बाद यहाँ पे हुक को डालेंगे और एक, दो, तीन, चार, पाँच, स्वाभाविक है, अब इस बार छः होना चाहिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः। तो हम फिर छः हो गया। देखिए इस तरफ़ भी छः हुआ, यहाँ पे दो डबल क्रोशिया दो चेन से एक डबल क्रोशिया कहलाया तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, और इस तरफ़ भी छः है। तो हम अब क्या करेंगे, यहाँ बीचों बीच में हुक को डालेंगे और इस तरह से एक डबल क्रोशिया तैयार किए। अब बीच में हम एक चेन ले लेंगे ताकि हमें पता चले कि किस स्थान पे हमें डबल क्रोशिया बढ़ाना है। देखिए अब ये साफ पता चलेगा कि हमें यहाँ पे बढ़ाना है डबल क्रोशिया। तो अब हम फिर से यहाँ पे बनाएंगे। अब अगला बार से देखिए हमें क्या करना है, एक दो लाइन में इस तरह बीच बीच में हमें इस तरह से करते चले जाना है ताकि ज़्यादा फैले ना, इसलिए। या तो फिर आप इस चीज़ का ध्यान रखें कि एक बीच करते हुए बढ़ाएं आप। यहाँ पे जो डबल क्रोशिया हम बढ़ा रहे हैं वो एक बीच करते हुए बढ़ाएं। देखिए ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये अभी तो बिल्कुल सही जा रहा है आपको, इसका ये जो जा रहा है बिल्कुल सही जा रहा है, तो इसलिए अभी हम इस पे बढ़ा लेते हैं एक बार और यहाँ सीधा तरफ से, और उल्टा तरफ से जब हम आएंगे तो उल्टा तरफ से नहीं बढ़ाएंगे, या आप बढ़ाइएगा उल्टा तरफ से। देखिए यहाँ सीधा तरफ से ही हम चलिए इस चीज़ बता देते हैं कि किस तरह से हमें बढ़ाना है। देखिए यहाँ पे ये एक, ये एक, ये एक, ये हम बीच कर देंगे और यहाँ पे हुक को डाल के बनाएंगे। तो देखिए अब आप कहेंगे कि यहाँ पे ये आ जाएगा, तो हम इस तरह से बनाएंगे। यहाँ पे एक हमारे पास फंदा है, यहाँ पे फिर से फंदे लेंगे, फिर से इस तरह से। अब तीनों को एक साथ, तो देखिए एक हमारा यहाँ पे कम हो गया। एक लाइन में मात्र हम इस तरह करेंगे, फिर अगली लाइन में हमें बढ़ाना है, बीच बीच में हमें इस तरह से करना है। हर बार अगर हम करेंगे तो ये फैलेगा नहीं। जब हमें लगे कि काफ़ी फैल रहा है तब हमें ये चीज़ करना पड़ेगा। देखिए ये हो गया। अब बीचों बीच में यहाँ पे एक, एक चेन, फिर बीचों बीच में एक डबल क्रोशिया। फिर से हम लास्ट में देखिए किस तरह घटाएंगे। ये भी तो हमें बुनते चले जाना है। दो, तीन, चार, पाँच, ये हो गया छः और ये हो गया सात। तो देखिए यहाँ पे हम फिर तीन का एक कर देंगे, तो यहाँ पे घट गया आपको। तो इस तरह हम एक लाइन बढ़ाएंगे और एक लाइन में इसी तरह हमें कम करना है। तो अब इस बार जो है, इस बार हमें बढ़ाना है। तो देखिए एक, दो, दो चेन लेंगे और यहाँ से बुनेंगे।
यहाँ से नहीं, यहाँ से बुनेंगे। ये हो गया। तो इस तरह से एक लाइन में बढ़ाएं और एक लाइन में साइड से घटाते चले जाएं। बढ़ाना बीच से हमें प्रत्येक लाइन में बढ़ाना है, यानी एक लाइन हम जैसे आप ये देख रही हैं बिल्कुल हम प्लेन बुन रहे हैं, सिर्फ यहाँ बीच में बढ़ाएंगे हम एक, फिर एक चेन लेंगे, फिर एक इस तरह डबल क्रोशिया इसी स्थान से बनाएंगे। अब फिर से डबल क्रोशिया बनाना शुरू करेंगे। तो इस तरह से बनाते हुए हम इसे लंबाई में हमारा हो जाएगा ये, आ, हम हमारा धोती में लंबाई है सत्रह इंच, तो इसमें हम टोटल सत्रह इंच पहले बनाकर देखते हैं। चलिए सत्रह इंच हम इसे बनाकर पहले कंप्लीट कर लेते हैं लंबाई में। से देखिए इसे हम सत्रह इंच बनाकर कंप्लीट कर लिए हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक का लंबाई हम इसमें लेंगे, थोड़ा सा कुछ ज़्यादा हो जाएगा। देखिए यहाँ पे, यहाँ से हम इसे सिलेंगे। तो देखिए यहाँ पे जिस तरह से हम बताएं कि एक में एक लाइन में हम फंदों को दो का एक नहीं करते थे और दूसरा लाइन में हम फंदों को दो का एक करते थे, दोनों साइड से। इस तरह से बनाते हुए इसे यहाँ तक कंप्लीट किए। अब इसे हम कट कर लेंगे। ये जो कलर का है इसमें हमें आउटलाइन देना है, तो इसे कट करेंगे और हम दूसरा कलर जोड़ेंगे यहाँ पे। तो देखिए किस तरह से हम बनाएंगे। इसमें जो हम आउटलाइन देंगे वो किस तरह से देंगे। यहाँ से लेंगे हम, सीधा उल्टा देख लें, इसके बाद एक स्थान पे इसे जोड़ दें, यहाँ जैसे कि हम जोड़ें। अब एक यहाँ पे लिए, अब यहाँ देखिए इस तरह से ज़्यादा लंबा फंदा ना लेते हुए डबल क्रोशिया तैयार करेंगे। देखिए फंदा हम बिल्कुल ना के बराबर लिए हुए हैं लंबाई में। देखिए इस तरह से यहाँ पे हम इसमें एक आउटलाइन दे लेंगे क्योंकि यहाँ पे हमें सिलना है। देखिए इस तरीके से देखिए ये हो गया, ये लास्ट यहाँ पे देंगे। और अब देखिए अब हमें क्या करना है। अब हम एक दो तीन, तीन चेन लेंगे, यहाँ पे लाकर इसे जोड़ लेंगे। ये जुट गया। अब एक दो तीन चार, चार चेन लिए और दो डबल क्रोशिया बनाएंगे जो आउटलाइन हम धोती में डाले हुए हैं।
ये हो गया। अब इसे एक निश्चित दूरी पर यहाँ लाकर जोड़ देंगे। फिर से एक, दो, तीन, एक, चार, चार चेन लेंगे। इस तरह से देखिए हम इसे जोड़ते हुए, इसे बनाते हुए कहाँ से कहाँ तक कंप्लीट करेंगे, यहाँ तक लाएंगे। फिर यहाँ पे हम कुछ अलग करेंगे। तो चलिए इस तरह से देखिए हम यहाँ से लेकर यहाँ तक इसे बनाएं। अब एक और यहाँ लास्ट बनाएंगे तो कोना के पास में चला आएगा। देखिए इसे हम यहाँ लाकर जोड़ेंगे। ये हो गया। अब देखिए अब हमें क्या करना है, यहाँ पे कुछ अगर आप अलग करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं इसे ही बनाना तो इसे ही बना सकते हैं आप, इस पे जो आपको पसंद हो। चलिए हम इसे ही बनाते हैं, अलग जो करना है हम फिर किसी और वीडियो में बतला देंगे, क्योंकि इसमें सेट इसी का अच्छा लगेगा। तो हम इसे एक डबल क्रोशिया, ये दो डबल क्रोशिया, अब इसे हम चार पे ला के यहाँ बंद करेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, फिर से दो डबल क्रोशिया, एक और एक दो, फिर से चार पे ला के यहाँ बंद किए। तो चलिए इस तरह से हम इसे पहले कंप्लीट कर लेते हैं पूरी गोलाई में। इस तरह से देखिए इसे बनाकर कंप्लीट किए। अब हमें करना क्या है, इसे यहाँ से लेके, यहाँ से लेते हुए यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक इसे हमें सिल देना है सुई धागा की मदद से, या तो आप यहाँ सटा कर भी सिल सकती हैं इस तरह से। और ये आपका कान्हा जी का धोती बनकर तैयार हो जाएगा। अब इसमें बीच में यहाँ पे आप फ्लावर लगा सकती हैं, जो फ्लावर हम पोशाक में डाले हुए हैं सारे पोशाक में, उसमें आप या तो इस कलर का डालें या तो फिर एक और जो हल्का कलर है उससे यहाँ पर फूल बनाकर बीच बीच में डाल दें तो इसका खूबसूरती बढ़ जाएगा। देखिए फ्लावर हम यहाँ पे ये लगा चुके हैं, सिल चुके हैं उस स्थान पे। यहाँ पे दो फ्लावर लगाए, यहाँ पे एक, यानी लंबाई में हम तीन फ्लावर लगाए हैं और यहाँ पे किनारे में तीन फ्लावर लगाए हुए हैं। और साथ में देखिए यहाँ पे हम टीप बटन डाले हुए हैं। यहाँ पे अगर ये दिक्कत हो रहा है, इधर उधर फैल रहा है, तो आप टीप बटन की सहायता से यहाँ बंद कर सकते हैं। और साथ में देखिए पीछे की तरफ में हम टीप बटन डाले हुए हैं। यहाँ देखिए एक, दो और यहाँ एक तीन, और साथ में इसमें तो डोरी है ही आपका बना हुआ। तो इस तरह से ये बनकर कंप्लीट होता है। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों को ये पसंद आया होगा। चलिए फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।